हम अपने आसपास के जिस भी तरह के चीज़ों से घिरे हुए हैं, चाहे वो लिविंग थिंग हो मतलब सजीव प्राणी हो, या फिर वो नॉन लिविंग थिंग हो, जैसे कि पहाड़ हो गया, जैसे कि नदी हो गया, झील हो गया, तालाब हो गया, इस तरह के चाहे वो लिविंग थिंग हो, जैसे कि गाय, भैंस, बकरी वगैरह वगैरह, चाहे वो लिविंग थिंग हो या नॉन लिविंग थिंग हो, हम जिस भी तरह के चीज़ों से घिरे हुए हैं वो सब मिलकर हमारा environment बनता है। तो environment को कुछ इस तरह से डिफाइन किया जाता है कि किसी भी इंसान या जानवर या फिर पौधा, पेड़ पौधा, वो जिस surroundings में ऑपरेट करता है, surroundings मतलब उसके चारों तरफ जो भी चीज़ें हैं, जिस surroundings में वो ऑपरेट करता है और वो जिस कंडीशन में ऑपरेट करता है, मतलब उस surroundings का जो कंडीशन है, तो वो surroundings और कंडीशन मिलके बनता है environment. अगर surroundings की बात करें, हम अपने चारों तरफ जो भी चीज़ें देखते हैं वो वो बेसिकली दो तरह का होता है, एक तो biotic और दूसरा abiotic. अब biotic मतलब रिलेटेड टू लिविंग थिंग्स, जैसे हमारे चारों तरफ जो भी लिविंग बीइंग्स हैं, जैसे कि अगर हम गांव में रहते हैं तो फिर गाय, भैंस, बकरी, मुर्गी, ये सारी चीज़ें, पंछियाँ, पंछियों में कौवा, फिर कोयल वगैरह वगैरह, फिर तालाब या झील की जो मछलियाँ हैं, ये सारी चीज़ें जो लिविंग बीइंग्स हैं हमारे चारों तरफ है, ये सब मिलके हमारा biotic environment बनाता है। और जो भी नॉन लिविंग थिंग्स हैं हमारे चारों तरफ, जैसे कि झील हो गया, नदी हो गया, खेत हो गया और फिर पहाड़ पर्वत हो गया, ये सब मिलके हमारा abiotic environment या abiotic surroundings बनाता है। और अगर कंडीशन की बात करें तो कंडीशन में आता है टेम्परेचर, रेनफॉल, ह्यूमिडिटी वगैरह वगैरह। जैसे कि अगर अगर मान ले आ, कोई कश्मीर या फिर दार्जिलिंग वगैरह में कोई अगर रहता है तो वो कहेगा कि हम बहुत ही कोल्ड environment में रहते हैं क्योंकि वहाँ ठंडक ज़्यादा पड़ती है। और अगर कोई मान ले कि राजस्थान की पश्चिमी छोर में रहता है जहाँ बहुत गर्मी पड़ती है तो वो कहता है कि हम हॉट environment में रहते हैं। उसी तरह से जहाँ जितना रेल रेनफॉल होता है उस हिसाब से वहाँ का environment होता है। हो सकता है वो ह्यूमिड environment हो अगर बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो, या फिर अगर बहुत ज़्यादा रेनफॉल ना हो, बहुत ही कम रेनफॉल हो, जो कि थार जो रेगिस्तान है उसके आसपास के रीजन में या उस रीजन में होता है, तो वहाँ के लोग कहेंगे कि वहाँ जो है ड्राई environment है। तो ये जो conditions है और जो surroundings है, ये सब मिलके किसी लिविंग बीइंग का, हो सकता है वो इंसान हो या animal हो या प्लांट हो, उसका environment बनाता है। तो अगर हम अपने दिनचर्या को ध्यान से देखें तो हम जो भी चीज़ें करते हैं उसमें ज़्यादातर चीज़ें जो है वो हम सर्वाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए करते हैं। हम ज़िंदा रहने के लिए खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, या फिर खाना खाने का या पानी पीने का जुगाड़ बैठाते हैं।
तो हम ज़िंदा रहने के लिए जो भी काम करते हैं उसमें आप गौर से देखेंगे तो आप पाएंगे कि हम अपने environment में पूरी तरह से, लगभग लगभग पूरी तरह से डिपेंडेंट होते हैं। जैसे कि खाने में हम मोस्टली लेते हैं क्रॉप्स, यानी कि कोई भी किसी भी तरह का फसल हो गया या फिर मान ले सब्जियां हो गया, ये सारी चीज़ें हम उगाते हैं अपने खेतों में। तो ये हम खाने के तौर पे मोस्टली हम लेते हैं। प्लांट से हम मोस्ट ऑफ द एनर्जी जो है ये हम कंज्यूम करते हैं ज़िंदा रहने के लिए। और हम दूध से बनी हुई चीज़ें भी खाते हैं जिसके लिए हम गाय भैंसे पे डिपेंडेंट होते हैं। दूध से बनी हुई चीज़ें या दूध दूध से बनी हुई चीज़ें जैसे कि घी हो गया, फिर हो गया छेना हो गया, ये सारी चीज़ें जो है। कुछ लोग नॉन वेजिटेरियन फूड पसंद करते हैं, वो मछलियाँ खाते हैं और वो मुर्गी, उसका अंडा, ये सारी चीज़ें वो खाते हैं। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप गौर से देखें तो खाने के लिए हम अपने surroundings में एंटायरली, लगभग लगभग एंटायरली डिपेंडेंट होते हैं। और हम पानी पीने के लिए किसी पानी के स्रोत के आसपास अपना सिविलाइजेशन बैठाते हैं। हो सकता है अगर स्रोत ना हो तो फिर कुआं या फिर ट्यूबवेल वगैरह हम बैठाते हैं, या फिर हम किसी बड़े नदी के किनारे अपना सिविलाइजेशन जो है या अपना गांव जो है वो बैठाते हैं। तो देखिए, हमारा जो environment है, हमारे आसपास किस तरह का कंडीशन है और जो environment है, surroundings है, ये लगभग लगभग डिसाइड करता है कि हमारा दिनचर्या किस तरह का होगा। तो जो हम चीज़ों पे या फिर जो हम अलग अलग जीवों पे, लिविंग बीइंग्स पे जो जिस तरह से डिपेंडेंट है, अगर इस डिपेंडेंसी को देखा जाए तो हमारा एक कम्युनिटी बनता है, इंटरडिपेंडेंट कम्युनिटी बनता है। तो वो बायोलॉजिकल कम्युनिटी जो कि एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करता है और साथ ही साथ उसका जो physical environment है, ये सब मिलके एक ecosystem बनाता है। चलिए एक छोटा सा ecosystem का एग्जाम्पल देख लेते हैं। उससे पहले अगर मान लें कि मैं एक गांव का किसान हूं तो मेरा जो ecosystem होगा उस ecosystem में क्या क्या आएगा जिस पे भी मैं डिपेंडेंट हूं ज़िंदा रहने के लिए, जैसे खेत और खेत के फसल हो गए, नदी हो गया, और जैसे कि हमारा जो भी पालतू पशु है जैसे कि गाय, भैंस, बकरी वगैरह वगैरह। सो ये सारे मिल के जो एक कम्युनिटी बना रहा है मेरे लिए, तो वो मेरा ecosystem होगा, इसमें मैं भी इंक्लूडेड होऊंगा। तो उस ecosystem में आप इसे विलेज ecosystem नाम दे सकते हैं। तो इस विलेज ecosystem में मैं आ जाऊंगा, मेरे जो भी गांव के लोग हैं वो सारे आ जाएंगे, मेरे जो पालतू पशु हैं, सभी के जो पालतू पशु हैं वो आ जाएगा, और जो खेत है, खेत में उगता हुआ फसल है, ये सारी चीज़ें हमारे ecosystem में आ जाएगा। तो एक सिंपल ecosystem का एग्जाम्पल लेते हैं, पॉन्ड ecosystem। एक तालाब है, इस तालाब में जो भी लिविंग बीइंग्स हैं ये सब किस तरह से इंटरकनेक्टेड है ये हम अभी देखेंगे, और ये जो एक ecosystem बना रहा है इसे हम पॉन्ड ecosystem कहेंगे। तो सबसे पहले देखिए, तालाब में कुछ जलज उद्भिद मतलब एक्वेटिक प्लांट उगता है।
ये एक्वेटिक प्लांट क्या करता है, सनलाइट को अब्जॉर्ब करता है, आपको पता है, और फोटोसिंथेसिस के मदद से ये खाना बनाता है, ये ग्लूकोज बनाता है और वो बाद में अलग-अलग तरह के, अ, फूड्स में कन्वर्टेड हो जाता है, अलग-अलग तरह के, अ, कंपाउंड्स में कन्वर्टेड हो जाता है, जो कि फूड के तौर पे अदर लिविंग बीइंग्स जो है उसे कंज्यूम करता है। तो ये फूड का मेन सोर्स हो गया, ये जो पेड़ पौधा है जो कि सनलाइट को एब्जॉर्ब करता है और फोटोसिंथेसिस के मदद से खाना बनाता है। अब इस प्लांट को खाने वाले छोटे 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 कीड़े होंगे, तो वो कीड़े जो हैं वो इन प्लांट्स पे एंटायरली डिपेंडेंट है जिंदा रहने के लिए, क्योंकि उन प्लांट्स को खाकर ही वे कीड़े जो है वो जिंदा है। अब इन कीड़ों को मछली खा जाएगा या फिर मेंढक खा जाएगा। तो, तो आप देखिए ये जो मछली और मेंढक है ये कंप्लीटली डिपेंडेंट है उन कीड़ों पे, जो कि कंप्लीटली डिपेंडेंट है इन पौधों पे, पानी में उगता हुआ जो पौधा है उन पे डिपेंडेंट है। तो यहाँ पर आपको एक इंटरडिपेंडेंसी मिलेगा। तो इस पॉन्ड ecosystem में ये जो प्लांट है ये प्रोड्यूसर है, मेन प्रोड्यूसर है, ये प्रोड्यूस कर रहा, जो एनर्जी को ट्रैप कर रहा और खाना को प्रोड्यूस कर रहा, तो इसे हम प्रोड्यूसर कहेंगे। ये जो प्लांट है उस प्लांट को खाने वाला जो भी छोटे-छोटे कीड़े हैं उन कीड़ों को हम कंज्यूमर कहेंगे। वो उन प्लांट्स को खा के उसे कंज्यूम करके जिंदा है। और ये जो मछलियां हैं और जो मेंढक है वो जो कीड़ों को खाकर जिंदा है वो भी कंज्यूमर है, वो उन consumers को कंज्यूम कर रहा है तो वो भी कंज्यूमर है। तो प्राइमरीली अगर आप देखें तो पेड़ जो है ये, ये प्रोड्यूसर होगा और बाकी जो भी एनिमल्स है जो इस पे डायरेक्टली हो इनडायरेक्टली हो डिपेंडेंट है उन्हें हम कंज्यूमर कहेंगे। अब यहाँ पर ये साइकिल एंड नहीं होता है। अब देखिए अगर ये मेंढक मर जाता है या मछलियाँ मर जाती है तो क्या होता है, तो यहाँ पर जो bacteria है या फिर fungi है, जो भी वॉर्म्स वगैरह है वो इसके डेड बॉडी को खा जाता है और डेड बॉडी को खाकर जो भी रेसिड्यूअल प्रोडक्ट होता है उसे ये छोड़ देता है, जो कि यहाँ पर ज़मीन में अंदर यहाँ पर ज़मीन में सॉयल में चला जाता है, जिसे वापस से ये प्लांट एब्जॉर्ब करता है और प्लांट का न्यूट्रिशन का काम करता है। तो यहाँ पर देखिए एक साइकिल बन गया। तो इस तरह का एक साइकिल बनता है। प्रोड्यूसर वो खाना को प्रोड्यूस करता है, इसमें मेनली पेड़ पौधे आते हैं, प्लांट्स आता है और कुछ bacteria जो फोटोसिंथेसिस कर पाता है वो भी प्रोड्यूसर के कैटेगरी में आता है। अब कंज्यूमर उसे कंज्यूम करता है, मेनली प्रोड्यूसर को कंज्यूम करता है या दूसरे कंज्यूमर को कंज्यूम करता है। तो ये सारे हो गए consumers. Consumers में आता है herbivores. Herbivores मतलब जो पेड़ पौधा खाता है, जैसे कि एक हिरन हो गया, जैसे कि टिड्डा हो गया। सो ये सारी चीज़ें जो है ये herbivores है, इस तरह के क्रिएचर्स जो है, क्योंकि वो प्लांट खाता है, प्रोड्यूसर को कंज्यूम करता है, तो उन्हें herbivores कहा जाता है।
अब उसके बाद एक और तरह का कंज्यूमर आता है जिसे कि carnivores कहा जाता है। ये carnivores जो है, जैसे कि शेर हो गया, बाघ हो गया, ये क्या करता है, ये herbivores को खाता है। सो ये डायरेक्टली हो इनडायरेक्टली हो, ये जो consumers है ये प्रोड्यूसर पे ही डिपेंडेंट है, क्योंकि कार्निवोर जो herbivore को खाता है वो herbivores जो है वो डायरेक्टली डिपेंडेंट है प्लांट्स पे। इस तरह से carnivores भी इनडायरेक्टली प्लांट्स पे या प्रोड्यूसर्स पे इनडायरेक्टली ही सही, लेकिन वो डिपेंडेंट है। और omnivores जो है वो डायरेक्टली या तो वो प्लांट खा सकता है या फिर वो किसी तरह के herbivores को खा सकता है। तो ये हो गया omnivores, जो दोनों तरह का, वो चाहे वो प्लांट हो या फिर animal हो, वो खाता है, उन्हें हम omnivores कहते हैं। और जो parasites हो गया, जैसे कि जो जू होते हैं हमारे हमारे बालों में, वो पैरासाइट हो गया। हमारे पेट के जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, उस डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर जो वॉर्म्स होते हैं वो सारे parasites हैं, जो कि दूसरे जीव के शरीर में एग्जिस्ट करता है और उसी से न्यूट्रिएंट्स लेता है। इस तरह के जीव को या लिविंग बीइंग्स को हम parasites कहते हैं। तो ये सारे जो है herbivore, carnivore, omnivore और पैरासाइट, ये सारे कंज्यूमर के कैटेगरी में आता है, क्योंकि ये अपना खाना खुद नहीं बनाता है, डायरेक्टली सही इनडायरेक्टली सही वो प्रोड्यूसर यानी कि प्लांट या फोटोसिंथेसिस करने वाले bacteria पे डिपेंडेंट होता है। अब जब ये कंज्यूमर या प्रोड्यूसर ये जब मर जाता है तो उसके बॉडी को डिके करता है, डिकम्पोज करता है डिकम्पोजर, जो इस साइकिल को कंप्लीट करता है। इस डिकम्पोजर में आता है fungi, कुछ fungi, कुछ bacteria और वॉर्म्स जो है डिकम्पोज करता है डेड बॉडीज को, तो वो इस कैटेगरी में डिकम्पोजर के कैटेगरी में आता है। अब एक इंटरडिपेंडेंट क्रिएचर्स का एक, एक हम फिगर देखते हैं। जैसे कि जो चीज़ें हमने अभी अभी बात किया उसे अगर हम फिगर में देखें तो हमें कुछ इस तरह का दिखेगा। देखिए ये जो पेड़ है ये क्या होगा, ये प्रोड्यूसर होगा, क्योंकि ये फूड को प्रोड्यूस कर रहा है, सनलाइट को अब्जॉर्ब कर रहा है, फोटोसिंथेसिस से ये खाना बना रहा है। अब उन पत्तों को, पेड़ के पत्तों को खा रहा है ये हिरन, तो ये उसे कंज्यूम कर रहा है, कंज्यूम करके अपना एनर्जी ले रहा है, तो ये हो गया कंज्यूमर। और उसी कंज्यूमर को एक बाघ जो है कंज्यूम कर रहा, खा रहा है, मतलब डियर को, हिरन को खा रहा है और बाघ जिंदा है, तो ये भी कंज्यूमर हो गया। तो ये जो दो तरह के consumers हैं, इन दोनों को डिफरेंशिएट करने के लिए जो पहला कंज्यूमर है, जो फर्स्ट कंज्यूमर है, जो कि डायरेक्टली प्रोड्यूसर को खा रहा है, इसे हम प्राइमरी कंज्यूमर कहते हैं। और जो दूसरा कंज्यूमर है जो कि प्राइमरी कंज्यूमर को खा के जिंदा है, उन्हें हम सेकेंडरी कंज्यूमर कहते हैं। तो इसी तरह का एक और हम फिगर अगर देखें तो यहाँ पर देखें छोटे पौधे हैं, जिसे कि ये टिड्डा खा रहा है, टिड्डा को मेंढक खा रहा है, मेंढक को सांप और सांप को चील बाज के तरह जो हॉक कैटेगरी के जो जो बर्ड है, जो जो पंछी है, वो खा रहा है। तो यहाँ पर हमें एक और चेन दिख रहा है। इस चेन में देखिए, ये जो पौधा है ये प्रोड्यूसर का काम करेगा, ये टिड्डा जो है ये कंज्यूमर है, प्राइमरी कंज्यूमर है, और ये जो मेंढक है ऑब्वियसली ये सेकेंडरी कंज्यूमर है। अब सांप को हम क्या कहेंगे? सांप को हम कहेंगे tertiary consumer. Tertiary is related to three, primary is related to one, secondary is related to two, tertiary is related to three. उसी तरह से इस, इस चेन में हम इस बाज या चील को हम क्या कहेंगे? इसे हम कहेंगे quaternary consumer. Quaternary is related to four. इस तरह से आगे क्वेनरी होता है और भी अलग-अलग तरह के चीजें होता है। तो यहां पर ये जो आप देख रहे हैं इस चेन में, या फिर कहें इस चेन में, ये जो चेन है इस चेन को हम लोग कहते हैं food chain. Food chain को कुछ इस तरह से डिफाइन किया जा सकता है कि food chain जो है अ सीरीज ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है। यहाँ पर ऑर्गेनिज्म का एक सीरीज आपको दिख रहा है, यहाँ पर भी एक सीरीज दिख रहा है, जिसमें से एक उसके previous पे फूड सोर्स पे डिपेंडेंट है, previous पे डिपेंडेंट है फूड सोर्स के तौर पे। कहने का मतलब ये है कि ये बाघ जो है ये जिंदा रहने के लिए डिपेंडेंट है इस हिरन पे, ये हिरन जिंदा रहने के लिए डिपेंडेंट है इस पेड़ पे। तो यहाँ पर जो चेन बना इस चेन को हम food chain कहेंगे। उसी तरह से ये जो ईगल है ये डिपेंडेंट है इस सांप पे, सांप डिपेंडेंट है मेढक पे, मेंढक इस टिड्डे पे, ग्रास हॉपर पे, और ये ग्रास हॉपर जो है इस पौधे पे डिपेंडेंट है। तो food chain एक सीरीज ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट होता है खाने के लिए। यहाँ एक टर्म आता है trophic level. यहाँ पर हम इन, इन, इन लिविंग बीइंग्स को एक एक लेवल में बांट सकते हैं। जैसे कि इस चेन की अगर बात करें तो ये एक लेवल हो गया, ये दूसरा लेवल हो गया, ये तीसरा लेवल हो गया, ये चौथा लेवल हो गया और ये पांचवा लेवल हो गया। तो इस तरह से हम लेवल में तोड़ सकते हैं। इन लेवल्स को trophic level कहा जाता है। सबसे पहला तो देखिए ट्रॉफ जो शब्द है उसका मतलब क्या है। ट्रॉफ का मतलब होता है नरिशमेंट। तो ये नरिशमेंट का लेवल है, यहाँ से नरिशमेंट आगे बढ़ रहा है, यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर आगे बढ़ रहा है। तो नरिशमेंट के लेवल को trophic level कहा जाता है। एक एक स्टेप जो है food chain का, इसे एक एक trophic level कहा जाता है। और इस लेवल की शुरुआत हम यहाँ से करेंगे। तो ये लेवल वन, ये लेवल टू, ये लेवल थ्री, ये लेवल फोर और ये लेवल फाइव। इस चेन में देखें तो ये लेवल वन, ये टू और ये थ्री, इस तरह से हम इसे लेवलिंग कहते हैं। तो सबसे पहला जो आता है जो कि प्रोड्यूसर होता है उन्हें autotrophs कहा जाता है। ऑटो का मतलब होता है खुद ब खुद, ट्रॉफ्स का मतलब होता है नरिशमेंट। पेड़ पौधा अपना नरिशमेंट खुद कर लेता है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं होता है, सनलाइट को ट्रैप करता है, एनर्जी को कंज्यूम करता है या एनर्जी को ट्रैप करके वो खाना बनाता है, अपना खाना खुद बना लेता है, इसीलिए उन्हें autotrophs कहा जाता है।
इन autotrophs को फर्स्ट trophic level में रखा जाता है, ये फर्स्ट trophic level में होगा, trophic level नंबर वन। उसी तरह से जो प्राइमरी consumers होता है वो सेकंड trophic level में है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, तो ये सेकंड trophic level में है। सिमिलरली ये थर्ड trophic level में है, मेंढक थर्ड में है, सांप फोर्थ trophic level पे है और ये ईगल जो है फिफ्थ trophic level पे है। अब देखिए, जो खाना हम खाते हैं वो हमारे लिए फ्यूल का काम करता है, उसी से हम जिंदा हैं, उसी से हमें एनर्जी मिलता है। अब एनर्जी किस तरह से मूव कर रहा है आप देखें, एनर्जी लोअर trophic level से हायर trophic level पे इस तरह से मूव कर रहा है, क्योंकि ये एनर्जी को ट्रैप कर रहा है, सनलाइट के एनर्जी को ट्रैप कर रहा है और ये अपना खाना खुद बना रहा है। फिर वही खाना ये टिड्डा खा रहा है और वो जिंदा है और इसका जो बॉडी मास है वो क्रिएट हो रहा है, मतलब एनर्जी फ्लो किया नीचे से ऊपर। फिर टिड्डे को खा रहा मेंढक तो नीचे से ऊपर एनर्जी फ्लो किया, फिर मेंढक को सांप तो एनर्जी नीचे से ऊपर फ्लो किया, और फिर सांप को खा रहा ईगल तो एनर्जी नीचे से ऊपर फ्लो किया। तो एनर्जी जो है trophic level पे, लोअर trophic level से हायर trophic level पे ये मूव करता है। अब जो ग्रीन प्लांट्स हैं, जैसे कि ये पेड़ हो गया, ये पौधा हो गया, ग्रीन प्लांट्स क्या करता है, इस पे जो सनलाइट गिरता है, जो सनलाइट यहाँ इंसिडेंट करता है, उस सनलाइट का थोड़ा सा हिस्सा ये अब्जॉर्ब कर पाता है और उससे वो खाना पका पाता है। लगभग लगभग एक परसेंट के आसपास ये सनलाइट का एनर्जी को अब्जॉर्ब कर पाता है, फिर वो खाना पकाता है। अब ग्रीन प्लांट को प्राइमरी कंज्यूमर खाता है, इस पे तो हमने बात कर लिया, और उस प्राइमरी कंज्यूमर जो उसे खाता है वो जो एनर्जी वो मिलता है उसे, उस एनर्जी का बहुत सारा हिस्सा जो है उसका जिंदा रहने में बर्बाद हो जाता है या फिर जिंदा रहने में कंज्यूम हो जाता है, और थोड़ा सा हिस्सा जो है उसका बॉडी मास में कन्वर्ट होता है। हम जितना भी खाना खाते हैं पूरा हमारा बॉडी मास में कन्वर्ट नहीं होता है, बहुत सारा एनर्जी जो है वो, वो लॉस हो जाता है जिंदा रहने के लिए। जैसे कि हम सांस ले रहे हैं उसमें एनर्जी कंज्यूम हो रहा, हम डाइजेस्ट कर रहे हैं उसमें एनर्जी कंज्यूम हो रहा है। तो इस तरह से लगभग लगभग जो भी एक trophic level का एक क्रिएचर जो भी खाता है पिछले trophic level से जो भी खाता है उसका दस परसेंट उसके बॉडी मास में कन्वर्ट होता है, बाकी उसका जो है वो, आ, बाकी जो दिनचर्या है, बाकी जिंदा रहने के लिए जो काम है उसमें कंज्यूम हो जाता है और फिर वो उसके बॉडी मास में रिटेन नहीं करता है, उससे बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से अगर आप गौर करें, जितना आप नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे उतना कम एनर्जी अवेलेबल होता है। जैसे कि अगर यहाँ से ये टिड्डा जितना एनर्जी ये कंज्यूम कर रहा है उसका ज़्यादातर हिस्सा इससे बाहर निकल जा रहा है ड्यू टू सर्वाइवल, सर्वाइव करने के लिए इसका ज़्यादातर हिस्सा एनर्जी का बाहर निकल जा रहा है। थोड़ा सा हिस्सा, लगभग दस परसेंट हिस्सा इसके बॉडी में, बॉडी मास के तौर पे या बॉडी के एनर्जी के तौर पे ये स्टोर्ड है। तो इस मेंढक को ये जो एनर्जी बाहर निकल गया है, इस मेंढक को वो एनर्जी नहीं मिलेगा, बल्कि जो ये रिटेन करके रखा है सिर्फ उतना ही एनर्जी इसे मिलेगा।
मतलब trophic level पे जितना हम नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे, food chain में जितना नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे उतना उतना जो है एनर्जी कम होते हुए जाएगा। जितना ऊपर जाएंगे उतना एनर्जी कम होते हुए जाएगा। इसीलिए जो जो ऊपर के लेवल के जो टॉप carnivores होता है, जो टॉप trophic level पे रहता है, उनकी संख्या जो है वो बहुत कम होती है। लेकिन बॉटम लेवल पे जो भी क्रिएचर्स होता है उनकी संख्या ज़्यादा होती है, क्योंकि उसे ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी मिलता है, वो ज़्यादा कंज्यूम कर पाता है एनर्जी। जितना ऊपर रहेगा कोई food chain में उतना वो कम एनर्जी कंज्यूम कर पाएगा या उसके हिस्से में कम एनर्जी आएगा, इसीलिए उसकी संख्या जो है वो कम होती है। इस फिगर में देखें आप, ये अगर थोड़ा सा रिसर्च करें तो आपको पता चल जाएगा, ये आप समझ पाएंगे। आप अगर पेड़ पौधों को देखें तो हमारे आसपास बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे हैं। सबसे ज़्यादा आप अगर बात करें तो पेड़ पौधे ही सबसे ज़्यादा है। और जो herbivores होते हैं उनकी संख्या भी बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन पेड़ पौधों जितना ज़्यादा नहीं होती है। अगर बायोमास की बात करें, अगर अगर हम herbivores का बायोमास देखें, मतलब सारे herbivores को इकट्ठा करके उसका मास देखें और सारे पेड़ जो है, पेड़ पौधों का बायोमास अगर हम देखें तो हम ये पाएंगे ऑब्वियसली इसका बायोमास ज़्यादा होगा पेड़ पौधों का, herbivores का बायोमास जो है उससे कम होगा, और जो carnivores है उसका बायोमास उससे भी कम होगा। क्योंकि देखिए एक शेर को ज़िंदा रहने के लिए हो सकता है उसके जीवन काल में सैकड़ों हिरन मारना पड़े उसे, मतलब एक शेर एक शेर के पीछे या एक बाघ के पीछे सैकड़ों हिरन होंगे, तब जाके एक बाघ सरवाइव कर सकता है। तो इस लॉजिक से भी आप समझ सकते हैं कि जितना trophic level पे नीचे से हम ऊपर की तरफ जाएंगे उतना जो इंडिविजुअल जो जो भी जो भी क्रिएचर है उसका उसकी जो संख्या है वो घटते हुए जाएगा। अब कुछ food chain के साथ कुछ और भी चीज़ें हैं, कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो food chain maintain नहीं कर पाता है। जैसे कि अगर हम अगर हम एक ecosystem को food food chain के तौर पे रिप्रेजेंट करें तो फिर वो पूरा क्लियर पिक्चर नहीं देता है। क्योंकि देखिए ये ये जो पौधा है इसे टिड्डा ही नहीं बल्कि और भी बहुत बहुत सारे क्रिएचर्स जो है वो खा रहा है। अब इस टिड्डे को सिर्फ मेंढक ही नहीं बा, बाकी बहुत सारे क्रिएचर्स खा रहा है। अब ये सांप सिर्फ मेंढक नहीं और भी बाकी क्रिएचर्स को खा रहा है। तो इस तरह से देखिए ये चेन नहीं बल्कि अगर प्रॉपर पिक्चर हम बनाना चाहें तो हमें इसे एक वेब की तरह, एक जाले की तरह रिप्रेजेंट करना होगा। यहाँ पर देखिए ये पेड़ पौधों को कौन कौन खाता है, पेड़ पौधों को खाता है ये रैबिट जो है ये खाता है, ये ये चूहा जो है ये खाएगा, ये टिड्डा खाएगा पेड़ पौधों को। अब आप देखिए इस रैबिट को कौन कौन खा सकता है, इस रैबिट को, खरगोश को ये फॉक्स मतलब कोई भी सियार प्रजाति का जो जानवर है वो खा सकता है, ये ईगल खा सकता है, उसी तरह से अगर आप माउस को देखें, मतलब चूहा को देखें, तो चूहा को ये फॉक्स भी खा सकता है, ये आउल भी खा सकता है। तो इस तरह से देखें ये एक चेन नहीं बल्कि एक वेब बना रहा है। उसी तरह से ये जो टिड्डा है, ग्रासहॉपर है, इसे मेंढक खा सकता है, छोटी पंछियाँ खा सकती है। और एक सांप जो है मेंढक को भी खा सकता है, मेंढक को ये जो उल्लू है ये भी खा सकता है, सांप जो है ये बर्ड को भी, छोटा जो पंछी है उसे भी खा सकता है। तो इस तरह से देखें सांप को खा सकता है, ये जो ईगल है ये खा सकता है, ईगल चूहा को भी खा सकता है। तो इस तरह से देखें एक वेब बना। तो इस तरह का जो वेब है, जो जाला है, इसे हम food web कहते हैं। तो बेटर रिप्रेजेंटेशन food web से बनता है, food chain से बेहतर रिप्रेजेंटेशन नहीं बनता। वो हमें एक ग्लिम्प्स देता है, एक बेसिक आइडिया देता है। Food web जो है ग्रांड पिक्चर को दिखाता है। ये रहा एनर्जी डायग्राम। जो भी हमने देखा अभी तक, जो भी trophic level पे एनर्जी का प्रोपगेशन हो रहा है, वो एनर्जी का प्रोपगेशन नीचे से ऊपर की तरफ हो रहा है। प्रोड्यूसर फर्स्ट trophic level है, herbivore सेकंड trophic level है, carnivores जो है, जो बेसिक carnivores है वो थर्ड trophic level पे आता है, टॉप carnivores जो है वो हायर trophic level पे आता है। तो यहाँ पर एनर्जी का फ्लो देखें, जैसे कि हम बात कर रहे थे सनलाइट जो है वो जो प्रोड्यूसर के पत्तियों में, प्रोड्यूसर मतलब पेड़ पौधों के पत्तियों में गिरता है, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट ही वो कंज्यूम कर पाता है, बाकी 99% जो है ये लॉस्ट हो जाता है, इसे ये कंज्यूम नहीं कर पाता है। तो उस तरह से देखिए एनर्जी डायग्राम में नीचे से ऊपर जाते हुए थोड़ा सा यहाँ पर एनर्जी घटा, थोड़ा सा नहीं बहुत सारा घटा, पिक्चर में हम थोड़ा सा देख रहे हैं। अब प्रोड्यूसर को जो herbivores खाएगा तो वहाँ पर भी एनर्जी लॉस होगा, क्योंकि इसे सर्वाइव करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए और भी बहुत सारा काम करना है। अब herbivores को कार्निवोर खाएगा तो एनर्जी जो फ्लो कर रहा है यहाँ से, एनर्जी धीरे धीरे जितना ऊपर लेवल पे हम जाते हैं उतना एनर्जी घटते जाता है। तो इस तरह का डायग्राम को एनर्जी डायग्राम कहा जाता है। अब फ्लो ऑफ एनर्जी, इसके साथ एनर्जी डायग्राम के साथ रिलेटेड कुछ चीज़ें देखें। जो फ्लो ऑफ एनर्जी है ये यूनिडायरेक्शनल है, एक ही डायरेक्शन में ये प्रोपगेट करता है एनर्जी। जैसे कि सनलाइट को जो ये अब्सॉर्ब कर रहा है प्रोड्यूसर, मतलब पेड़ पौधे जो अब्सॉर्ब कर रहा है, तो ये वापस से उसे सनलाइट में कन्वर्ट नहीं कर सकता है उस एनर्जी को, बल्कि उस एनर्जी को वो जो है वो herbivores में ट्रांसफ़र कर सकता है अगर वो हार्बीवोर उसे खाए तो। तो इस तरह से देखिए एनर्जी का ट्रांसफ़र इस डायरेक्शन में नहीं हो रहा, पेड़ पौधा जो भी एनर्जी ट्रैप कर रहा है ये वापस सनलाइट में कन्वर्ट नहीं हो रहा। अब अगर कोई हार्बीवोर कोई पौधा, कोई पेड़ पौधा का पत्ता खाता है तो फिर वो जो एनर्जी है वो एनर्जी इसमें वापस नहीं आता है, प्रोड्यूसर में वापस नहीं आता है। एनर्जी की बात कर रहा हूँ मैं, एनर्जी वापस नहीं आता है। हाँ, भले ही बाद में मरने के बाद वो डिकम्पोज्ड हो जाए तो उसका न्यूट्रिएंट्स जो है, उसका मास जो है वो मास सॉइल में चला जाए, फिर सॉइल से ये जो पेड़ पौधा है उसे कंज्यूम कर ले, वो अलग बात है, वो मास है।
वो एनर्जी नहीं है। मास तो साइकिल में, जो साइकिल हमने थोड़ी देर पहले देखा, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और डिकम्पोजर का जो साइकिल हमने देखा था, उस साइकिल के हिसाब से अगर देखें तो मास तो वापस आ जाता है, धरती का जितना मास है उतना ही रहेगा, लेकिन जो एनर्जी है वो एनर्जी पिछले trophic level पे वापस नहीं आता है। हाँ, वो डिसिपेटेड हो जाता है, environment में वो डिसिपेटेड हो जाता है। जैसे हम जो खाना खाते हैं तो जो एनर्जी उससे हम कंज्यूम करते हैं, फिर दौड़ भाग करते हुए जो एनर्जी हम लूज करते हैं वो एनर्जी environment में डिसिपेटेड हो जाता है, लेकिन previous trophic level पे वो वापस नहीं जा पाता है। तो एनर्जी जो अगला trophic level पे अवेलेबल होता है वो धीरे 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 कम होते जाता है। अब एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ से इस एनर्जी डायग्राम से आप पता कर सकते हैं, या फिर food chain या food web से भी आप इस चीज़ को पता कर सकते हैं। जैसे कि पेस्टिसाइड जैसे हार्मफुल केमिकल्स जो है वो किस तरह से जो, जो food chain है उसमें नीचे से ऊपर की तरफ प्रोपागेट करता है। हम जो पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं ये बहुत हार्मफुल केमिकल होता है इसमें। तो जब हम, हम इसे यूज़ करते हैं तो फिर उसके बाद ये बारिश के पानी में धुल जाता है, पेड़ पौधों से धुल जाता है और ये सॉइल के अंदर चला जाता है, या फिर ये चला जाता है किसी पानी के सोर्स में, जैसे कि झील हो गया, तालाब हो गया, नदी हो गया, इस सब सोर्स में चला जाता है, पानी के सोर्स में। फिर उस सॉइल से क्या होता है, प्लांट उसे अब्जॉर्ब करता है, प्लांट उसे अब्जॉर्ब करता है और इसके जो फल होता है इस फल में वो चला जाता है, जिस फल को हम खाते हैं। या फिर जो वाटर बॉडी में गया हुआ ये जो पेस्टिसाइड है उसे अब्जॉर्ब कौन कर लेता है, एक्वेटिक प्लांट अब्जॉर्ब कर लेता है। फिर उस एक्वेटिक प्लांट से वही पेस्टिसाइड जो है, वही केमिकल जो है प्रोपगेट करता है कंज्यूमर में, जैसे कि मछलियाँ हो गया, मेंढक हो गया, इसमें ये प्रोपगेट करता है। इस तरह से ये प्रोपगेट करते हुए food chain में या food web में नीचे के trophic level से ऊपर के trophic level पे चलते जाता है। चूँकि ये सारे केमिकल्स जो है ये डिग्रेडेबल नहीं है, डिग्रेडेबल मतलब इसका डिके नहीं होता है, ये ज्यों का त्यों बना रहता है। चूँकि ये डिग्रेड डिग्रेडेबल नहीं है, इसीलिए ये धीरे धीरे नीचे से जब ऊपर की तरफ ये कंज्यूम होते हुए जाता है, मुझे ये एरो नहीं बनाना चाहिए था, जब ये नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से प्रोपगेट करते हुए जाता है तो धीरे धीरे उसका अमाउंट जो है, उसका परसेंटेज अमाउंट जो है वो परसेंटेज अमाउंट बढ़ते जाता है। और चूँकि हम लोग टॉप लेवल पे रहते हैं, हम लोग इंसान जो है बिल्कुल टॉप लेवल पे रहते हैं इस food chain के, इसीलिए हमारे शरीर में इसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा रहता है। तो ये जो नीचे की नीचे से ऊपर की तरफ trophic level पे नीचे से ऊपर की तरफ जाते हुए जो इस तरह के हार्मफुल केमिकल्स का कंसंट्रेशन बढ़ता है, इसे बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन कहा जाता है, जिसका सबसे बड़ा शिकार हम ही लोग बनते हैं।
अब देखिए, हमारा जो एक्टिविटीज़ है, थोड़ी देर पहले हमने जो बात किया, जो पेस्टिसाइड का यूज़ हम जो कर रहे हैं जिससे environment में environment को काफ़ी नुकसान पहुंच रहा है, तो इस तरह के हम और भी बहुत बहुत सारे एक्टिविटीज़ करते हैं जिससे कि हमारे environment को नुकसान पहुंचता है या उसमें चेंज आता है। एक तो हमने थोड़ा बहुत बात कर लिया किस तरह से हार्मफुल केमिकल से पोल्यूशन होता है, तो इस टॉपिक को फ़िलहाल छोड़ देते हैं, इस पे हमने बेसिक चीज़ों पे हमने बात कर लिया है। तो आगे के टॉपिक्स को देखें, हमारा जो जो भी एक्टिविटीज़ है उससे और भी अलग-अलग तरीके से environment को नुकसान पहुंचता है, जैसे कि हमारे हरकतों से या हमारे कामकाज से ओजोन लेयर जो है इसमें इसमें एक छेद बन चुका है और इसका डिप्लीशन हो रहा है, ये घटते हुए जा रहा है ये लेयर। थोड़ी देर में हम बात कर रहे हैं ये क्या है। और हम बहुत बहुत ज़्यादा अमाउंट में गार्बेज, कचरा क्रिएट करते हैं जो environment के लिए हार्मफुल होता है। सबसे पहले चलिए बात करते हैं ओजोन लेयर डिप्लीशन से हमें क्या फ़र्क पड़ेगा या हमारे किन एक्टिविटीज़ से इसमें डिप्लीशन हो रहा है। तो देखिए, सूरज से तरह तरह का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव निकल के आता है। इसमें से जिसे हम देख पाते हैं, बहुत छोटे से रेंज के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को हम देख पाते हैं, उसे विजिबल रेंज का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर उसे लाइट कहा जाता है। अब लाइट का जो रेंज है इससे भी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी या फिर कहें इससे भी ज़्यादा एनर्जी वाला जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है उसे हम अल्ट्रावायलेट रेज कहते हैं, जो कि हमारे लिए हार्मफुल होता है। हाई एनर्जी या मीडियम एनर्जी वाले अल्ट्रावायलेट रेज हमारे लिए हार्मफुल होता है, लेकिन जो बहुत लो एनर्जी वाला अल्ट्रावायलेट रेज होता है वो हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता है। तो बेसिकली अल्ट्रावायलेट रेज को तीन कैटेगरीज में कैटेगराइज किया जाता है, यूवीए, यूवीबी और यूवीसी। ये जो यूवीसी है ये सबसे ज़्यादा एनर्जी वाला अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, यूवीबी मीडियम एनर्जी वाला रेडिएशन है। अब देखिए, इन्हें, इन दोनों को जो कि हमारे लिए हार्मफुल है, इसे हमारे एटमॉस्फेयर में एक लेयर होता है जिसे कि ओजोन लेयर कहा जाता है। ये ओजोन लेयर इसे ब्लॉक कर देता है और इसे धरती पे आने नहीं देता है, जो कि लिविंग बीइंग्स के प्रोटेक्शन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किस तरह से प्रोटेक्ट करता है ये अभी हमें देखना है। ओजोन लेयर जो है मेनली ऑक्सीजन मॉलिक्यूल और, और ओजोन मॉलिक्यूल से बना हुआ होता है। देखिए, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल जो है डायटोमिक मॉलिक्यूल होता है। ऑक्सीजन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल दो ऑक्सीजन एटम से बना हुआ होता है, जबकि ओजोन मॉलिक्यूल तीन ऑक्सीजन एटम से बना हुआ होता है। तो ये जो सबसे ज़्यादा एनर्जी वाला अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, ये जब किसी ऑक्सीजन मॉलिक्यूल पे इंसिडेंट करता है तो वो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल उसे अब्जॉर्ब कर लेता है। वो जो पूरा का पूरा एनर्जी है, ये हाई एनर्जी अल्ट्रावायलेट रे जो आ रहा है, ये पूरा का पूरा एनर्जी, ये मैं ऑक्सीजन मॉलिक्यूल ड्रॉ कर रहा हूँ, इसे पूरी तरह से अब्जॉर्ब करके क्या करता है, ये टूट जाता है। उस एनर्जी को लेते साथ ये टूट जाता है, दो पार्ट्स में टूट जाता है।
ऑक्सीजन एटम में टूट जाता है। और कोई एटम जब किसी और ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ अटैच हो जाता है तो वो ओजोन मॉलिक्यूल बनाता है। तो इस तरह से देखें, oxygen molecule high energy ultraviolet radiation को अब्सॉर्ब करता है और टूट के ओजोन मॉलिक्यूल बनाता है। तो इस तरह से जो हाई एनर्जी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है ये धरती तक नहीं पहुंच पाता है। अब इस ओजोन का क्या काम है? ओजोन क्या करता है? मीडियम एनर्जी वाला अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को अब्सॉर्ब करता है और ये फिर टूट जाता है। हाँ, यहाँ पर एक बात मुझे और कहनी चाहिए थी कि ये जो ऑक्सीजन एटम टूटा और यहाँ पर ऑक्सीजन एटम जब ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ जुड़ के ओजोन बनाएगा तो इस दौरान ये एनर्जी डिसिपेट भी करेगा, लेकिन वो एनर्जी जो डिसिपेट करेगा ये बहुत बहुत सारे फोटॉन को डिसिपेट करता है, जिसके कारण ये छोटे अमाउंट का, छोटे एनर्जी का फोटॉन को रेडिएट करता है, जो कि हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता है। जैसे कि मान ले जो इंफ्रारेड रेडिएशन है वो हमारे लिए हार्मफुल नहीं होता है, जो कि हमारे विजिबल रेंज से भी कम एनर्जी वाला रेडिएशन होता है। जो कि हीट जो है, जो भी हम हीट एक्सपीरियंस करते हैं, वो जो हीट है वो इंफ्रारेड रेडिएशन ही है। तो यहाँ पर ये छोटे छोटे एनर्जी पैकेट में ये एनर्जी को डिसिपेट करता है, तो लोअर एनर्जी वाले फोटॉन को डिसिपेट करता है, ये हार्मफुल नहीं होता है हमारे लिए। हाँ, हम बात कर रहे थे ओजोन। ओजोन क्या करता है? अब ओजोन मीडियम रेंज का जो अल्ट्रावायलेट रेज है उसे अब्जॉर्ब करता है और ये टूट जाता है, यहाँ से एक ऑक्सीजन एटम अलग हो जाता है। तो क्या होता है, ये ऑक्सीजन मॉलिक्यूल और एक ऑक्सीजन एटम में टूट जाता है। फिर ये ऑक्सीजन एटम दूसरे ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ जुड़ जाता है, ओजोन मॉलिक्यूल बनाता है और छोटे एनर्जी पैकेट के फोटॉन that mean infrared radiation को रेडिएट करता है। इस तरह से देखिए ऑक्सीजन मॉलिक्यूल और ओजोन मॉलिक्यूल मिलके हाई एनर्जी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन और मीडियम एनर्जी अल्ट्रावायलेट रेडिएशन को ब्लॉक कर देता है। अब हमारे कुछ एक्टिविटीज़ के कारण ये ओजोन लेयर जो है ये डिप्लीट कर रहा है, ये घट रहा है। क्यों डिप्लीट कर रहा है? क्योंकि कुछ केमिकल्स होता है जो कि नॉर्मली रेफ्रिजरेटर्स में यूज़ किया जाता था पहले, इन्हें क्लोरोफ्लूरोकार्बन्स कहा जाता है। मतलब ये कार्बन मॉलिक्यूल है, एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल टाइप का कह सकते हैं आप, कार्बन मॉलिक्यूल हमें कहना चाहिए। कार्बन मॉलिक्यूल है जिसके एक तरफ एक क्लोरीन एटम जुड़ा हुआ है, नाम से ही आप समझ सकते हैं क्लोरोफ्लूरो, एक तरफ क्लोरीन एटम जुड़ा हुआ है और एक फ्लोरीन एटम, एक या उससे ज़्यादा फ्लोरीन एटम जुड़ा हुआ होगा। तो क्लोरीन एटम एक या उससे ज़्यादा और फ्लोरीन एटम एक या उससे ज़्यादा अगर किसी कार्बन चेन में जुड़ा हुआ रहे तो इस तरह के, यहाँ पर मान ले क्लोरीन है और यहाँ पर मान ले फ्लोरीन है, तो इस तरह के कंपाउंड को क्लोरोफ्लूरोकार्बन कहा जाएगा।
तो ये जो क्लोरोफ्लूरोकार्बन है ये क्या करता है, ये ओजोन लेयर में पहुंच के, इस तरह का जो कंपाउंड है ओजोन लेयर में ये पहुंचता है और पहुंच के ये ओजोन के साथ रिएक्ट कर जाता है। तो ओजोन का जो अमाउंट है इस अमाउंट को ये घटा देता है, जिससे कि ओजोन लेयर में डिप्लीशन हो रहा है। अब इसे रोकने के लिए ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने कुछ नहीं किया है। इसे रोकने के लिए जो यूनाइटेड नेशंस environment प्रोग्राम है इसने एक एग्रीमेंट किया है और जो भी रेफ्रिजरेटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है उन्हें, उनके लिए ये मैंडेटरी कर दिया है कि वो रेफ्रिजरेटर बनाए लेकिन उसमें C F C that mean chlorofluorocarbon का यूज़ ना करे, दूसरे तरह का कंपाउंड को यूज़ किया जाए। और जो सी एफ सी प्रोडक्शन, जो प्रोडक्शन है इसे 1986 का जो लेवल था उस समय जितना, जितना प्रोड्यूस होता था सी एफ सी उतना ही उसी लेवल पे रखा जाए, उससे ज़्यादा प्रोड्यूस ना किया जाए। तो ये हमारे तरफ से एक इनिशिएटिव लिया गया है, छोटा ही सही लेकिन एक इनिशिएटिव लिया गया है। अब दूसरा प्रॉब्लम जो है हमारे एक्टिविटीज़ से जो environment में जो हार्म हो रहा है environment का, वो ये है कि हम बहुत ज़्यादा गार्बेज प्रोड्यूस करते हैं। वो गार्बेज जगह जगह पे जमा हो जाता है और फिर उन गार्बेजेस में से जो भी, जो भी बायोडिग्रेडेबल है, जैसे कि हम खाना अगर फेंक दें तो वो उतना हार्मफुल नहीं होता क्योंकि उसे bacteria जो है उसका डीके कर देगा और फिर वो उसका जो न्यूट्रिएंट्स है वो सॉइल में चला जाएगा, फिर वही न्यूट्रिएंट्स जो है पेड़ पौधा उसे कंज्यूम कर लेगा। ये उतना हार्मफुल नहीं है। लेकिन जो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, जो कि नेचुरल वे में डिग्रेड नहीं करता है, डीके नहीं करता है, जैसे कि जो भी मैन मेड चीज़ें हैं उनमें से जो प्लास्टिक वगैरह है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, वो पड़े पड़े एक ही जगह पे पड़ा रह जाता है और वो डिग्रेड नहीं करता, डीके नहीं करता है, वैसा का वैसा ही रह जाता है। तो वो जगह को भी घेर के रखता है, बहुत सारा जगह को भी घेर के रखता है और environment में पोल्यूशन में वो एक, एक इफेक्ट डाल रहा है, पोल्यूट कर रहा है environment को। तो मैन मेड चीज़ें जिनमें से खासकर प्लास्टिक है, वो जो है वो bacteria या दूसरे सैप्रोफाइट्स से वो डिके नहीं करता है, ब्रेकडाउन नहीं होता है इसे। इसका सैप्रोफाइट का मतलब होता है उस तरह के क्रिएचर जो कि कोई डेड बॉडीज़ को या खाने, खाने को डिके करता है, डिग्रेड कर देता है या डीके कर देता है, डिकम्पोज कर देता है, वो सैप्रोफाइट्स होता है। bacteria भी एक तरह का सैप्रोफाइट्स है। सैप्रोफाइट्स में fungi भी आता है, कुछ कुछ तरह के fungi है जो है वो आता है, और कुछ वर्म्स भी आता है। तो bacteria हो या दूसरे सैप्रोफाइट्स जो है ये प्लास्टिक जैसे मटेरियल को डिग्रेड नहीं कर पाता, इसीलिए इसे नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स कहा जाता है। अब देखिए ये जो नेचुरल हमारा environment का जो नेचुरल कंडीशन है, इस नेचुरल कंडीशन में ये प्लास्टिक वगैरह जो है, जो भी नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल है, ये हज़ारों सालों तक रह जाता है, वैसा का वैसा ही उसका डिग्रेडेशन नहीं होता है। और हम हर रोज़ बहुत बहुत प्लास्टिक यूज़ कर रहे हैं।
इससे क्या हो रहा कि धरती में प्लास्टिक का अमाउंट जो है ये बढ़ते जा रहा है और वो डिके नहीं कर रहा, धीरे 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 उसका अमाउंट बढ़ते जा रहा है। तो अगर अभी हम लोग उसे चेक ना कर सके तो एक दिन हो सकता है ऐसा आए कि इतना उसका अमाउंट बढ़ जाएगा कि हमारे ज़िंदा रहने के लिए जिस जितना जितनी जगह की ज़रूरत है और या फिर जितना हेल्दी जगह की ज़रूरत है, पोल्यूशन फ्री जगह की ज़रूरत है, उतना जगह ही ना बचे। और इससे और भी तरह तरह का प्रॉब्लम आता है, जैसे कि अगर कोई गाय अगर प्लास्टिक खा जाए तो फिर वो उसके डाइजेस्टिव सिस्टम में जाके वो जम जाता है या रुक जाता है और फिर वो जो है वो गाय मर जाती है। इस तरह से जो environment है इसमें बहुत ही नेगेटिव इफेक्ट पहुंचता है हम जो प्लास्टिक बनाते हैं उससे। हाँ, हम लोग छोटे मोटे स्टेप्स ऑब्वियसली ले रहे हैं, प्लास्टिक का यूज़ हम कम से कम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी अभी उस लेवल तक हम नहीं पहुंचे हैं कि हम कह सके कि हम प्लास्टिक फ्री वर्ल्ड में जी रहे हैं। लेकिन इसके लिए हमें बहुत सारा काम करना होगा, हम सबको मिलके बहुत सारा काम करना होगा। तो मुझे उम्मीद है कि ये चैप्टर आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब हम आगे के चैप्टर्स में बात करेंगे, तो जल्द मिलते हैं, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.